हेलो फ्रेंड्स इस वीडियो में हम बात करेंगे फेमस डांसर और सोसल मेडिया इंफ्लूएंसर मुकुल गायन और सौना डे की लव स्टोरी के बारे में अपने स्ट्रगल और हाट बर्क से मुकुल और सौना आज डांस रियल्टी सोस का जाना माना नाम बन चुके हैं मुकुल सौना की लव स्टोरी के साथ साथ इनकी सक्सेज स्टोरी भी आज हम आपके सामने रखेंगे वीडियो बहुत ज़्यादा इंट्रेस्टिंग होने वाला है इसलिए आप लोग वीडियो को एन तक जरूर देखें हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू जेके फैक्ट्स मुकुल का जन 21 में 1999 को 36 गड़ के रायपुर में हुआ था मुकुल की फैमिली में इनकी मम्मी और दो भाई हैं मुकुल के फादर की last year death हो चुकी है मुकुल अपने फादर के बहुत close थे और अपने पापा का हर सपना पूरा करना चाते थे और अपने पापा के सामने ही मुकुल successful होकर उन्हें काफी proud feel करवा चुके थे और इस बात की मुकुल को आज बहुत खुसी है अपने पापा के जाने से पहले उन्होंने एक successful और responsible बेटे के रूप में उनका सपना पूरा किया मुकुल को पढ़ाई लिखाई में बजपन से ही ज़्यादा इंट्रेस्ट नहीं था उनका मन डांसिंग और स्पोर्ट्स में ज़्यादा रहता था लेकिन सभी पेरेंट्स की तरह मुकुल की ममी पापा भी चाते थे कि मुकुल पढ़ लेकर कोई अच्छी सी जॉब ले ले पर मुकुल ने 12th क्लास में पढ़ाई छोड़ दी थी और डांसिंग में अपना करियर बनाने का सोच लिया 11 साल की उमर से ही मुकुल ने ये सोच लिया था कि उन्हें डांसर ही बनना है उसके बाद से मुकुल ने सिर्फ डांसिंग पर ही फोकस किया मुकुल घंटों प्रैक्टिस किया करते थे काफी कम उमर में ही मुकुल ने ओडिसन देने शुरू कर दिये थे लेकिन एक मिडल क्लास फैमिली से होने के कारण मुकुल कई बार ओडिसन की फीस भी अफोर्ड नहीं कर पाते थे मुकुल ने कई audition दिये लेकिन उन्हें सफ़ता नहीं मिली फिर मुकुल ने South India के एक तेलगू reality show के लिए audition दिया इसमें मुकुल का selection हो गया पर मुकुल उस show के winner नहीं बन पाए इसके बाद में मुकुल ने कई South Indian shows में audition दिये इसमें select तो वो हो जाते थे पर जीत फिर भी नहीं पाते थे लेकिन अब तक मुकुल अपने dance को लेके काफी confident हो चुके थे इसके बाद उन्होंने इंडिया के famous show dance इंडिया dance में participate किया जहां ये finalist बने बिनरना होते हुए भी इस show से मुकुल को काफी fame मिला लेकिन show के winner ना बन पाने का मुकुल को बहुत दुख होता था मुकुल को लगने लगा था कि इतनी मेनत करने के बाद भी वो show नहीं जीत पाते end तक जाते हैं finalist बनते हैं और runner up ही रह जाते हैं इसके बाद मुकुल को इंडिया के सबसे बड़े dance reality show इंडिया's best dancer में participate करने का मुका मिला इस show से मुकुल को वो popularity मिली जिसके वो हगदार थे और वो सब कुछ जो वो चाते थे इस show में मुकुल अपने dance के साथ साथ personal life को लेकर भी काफी चर्चा में रहे और इंडिया's best dancer में ही मुकुल ने अपनी girlfriend sona day के साथ अपने relationship को public किया मुकुल ने सबी judges के सामने बोला के वो sona से साधी करना चाते हैं मुकुल और sona की love story कहां और कैसे शुरू हुई इसे जानने से पहले आईए जानते हैं sona के बारे में sona का जन 19 अक्टूबर 1999 को 36 गड़ बिलासपूर में एक middle class family में हुआ था sona की family में उनके parents के अलावा एक चोटा भाई भी है मुकुल की तरह sona को भी बच्पन से ही dance और acting का सौक था sona पढ़ने में एक average student थी sona आज social media का एक बड़ा नाम है लेकिन sona को ज्यादातर लोग मुकुल गाइन की girlfriend के नाम से जानते हैं मुकुल और sona की मुलाकात एक dance reality show में हुई थी उस दोरान मुकुल struggling face में थे और साथ इंडिया में audition के लिए गए हुए थे यहाँ sona भी audition देने आई थी यहाँ इन दोनों की थोड़ी बहुत बातचीत हुई वो दोनों सेम स्टेट 36 गड़के थे इसलिए उनकी वहाँ दोस्ती हो गई मुकुल एक अच्छे डांसर तो थे ही मुकुल के डांस से इंप्रेस होकर sona ने मुकुल से डांस में help मांगी और मुकुल फिर sona को डांस से खाने लगे जहां से यह दोनों धीरे धीरे बहुत अच्छे दोस्त बन गए और यह दोस्ती कब प्यार में बदल गई दोनों को पता ही नहीं चला दोनों ने एक दूसरे से अपनी feeling सेयर की लेकिन किसी और को नहीं बताया इंडियास बेस्ट डांसर में परफॉर्म करते टाइम सभी जजिस के सामने ही पहली बार दोनों ने अपने relationship को reveal किया मुकुल और सोना साथ में रिल्स वीडियो बनाते हैं और दोनों की ही सोसल मीडिया पर fan following काफी अच्छी है सो फ्रेंड्स ये थी लव स्टोरी मुकुल और सोना की उम्मीद करता हूँ वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी अगर आप लोग और भी ऐसी interesting वीडियो देखना चाते हैं तो हमसे connected रहें मुकुल और सोना की ये वीडियो कैसी लगी इस पर अपना response जरूर दें अच्छी लगी तो like, share और comment करें अगर आप चैनल पर पहली बार आई हैं तो चैनल को subscribe करके वेल आईकोन प्रेस कर दें